किसी भी Construction Site पे जो आपका Plaster Work होता है उसकी काफी आपका इंपॉर्टेंस होती है, लेकिन ज्यादातर civil engineers को ये नहीं पता होता है कि आपका Plaster Work में उन्हें आपका क्या-क्या चीजें आपका चेक करनी है। तो हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अमित, आप सभी का स्वागत है SOLITUDE EDUCATION के यूट्यूब चैनल पे। आज की वीडियो के अंदर मैं आप सभी के साथ में डिस्कस करूंगा कि प्लास्टर वर्क्स के अंदर आपका क्या-क्या चेकलिस्ट होती है। मतलब कि अगर आप किसी भी Construction Site पर अगर आप वर्क करवा रहे हैं एज ए साइट इंजीनियर या फिर एज ए क्वालिटी इंजीनियर, तो आपको Plaster Work के अंदर आपको क्या-क्या चीजें चेक करनी है वो सारी वन बाय वन जो है आज की वीडियो के अंदर मैं डिस्कस करूंगा। चलते हैं आपका लैपटॉप की स्क्रीन के अंदर और अभी आपको अपनी स्क्रीन पे जो है आपका Plaster Work की आपको एक चेकलिस्ट जो है आपका दिख रही होगी। टाटा प्रोजेक्ट्स की आपका जो है ये चेकलिस्ट है। तो आपको ये भी कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा कि किसी बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनी के अंदर आपका क्या-क्या क्वालिटी पैरामीटर्स या फिर क्या-क्या पॉइंट्स जो है वो आपका चेक किए जाते हैं। ऊपर की अगर तरफ अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है जिसमें आपका कॉन्ट्रैक्टर का नेम है, प्लास्टर के बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन है कि प्लास्टर जो है आपका सिंगल कोट में होगा या फिर आपका डबल कोट में होगा। तो जनरली जब प्लास्टर की थिकनेस आपका ज्यादा होती है तो उस केस में हम लोग जो आपका डबल कोट प्लास्टर जो है आपका करते हैं। राइट साइड में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपका मिक्स प्रोपोर्शन दिया हुआ है, वन रेशियो फोर मोर्टार हम लोग जो आपका यहाँ पे यूज करने वाले हैं Plaster Work के लिए। वन बाय वन आप चेकलिस्ट जो है आपका डिस्कस करते हैं। बेसिकली Plaster Work के अंदर तीन स्टेप होते हैं आपका। पहला बिफोर प्लास्टरिंग वर्क हम लोग आपका चेक करते हैं, दूसरा आपका ड्यूरिंग प्लास्टरिंग वर्क और लास्ट में आपका प्लास्टर होने के बाद में हम लोग जो आपका चेक करते हैं। तो सबसे पहले आपका बिफोर Plaster Work में हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले आपको देखना है कि अप्रूव्ड ड्राइंग जो है वो आपका साइट पर अवेलेबल है या फिर नहीं है, जिससे हमें आपका ये पता चल सके कि प्लेन प्लास्टर है या फिर उसके ऊपर कोई डिजाइन तो नहीं है। साथ ही साथ हमें ये भी पता चलता है कि जो हमारी ओपनिंग्स है उनके आपके साइज क्या है। इसके अलावा नेक्स्ट होता है आपका method of statement. Quality control के अंदर आपका जो है मेथड ऑफ स्टेटमेंट काफी इंपॉर्टेंट होता है। ये काफी बड़ा टॉपिक है, इसको मैं किसी वीडियो अदर वीडियो के अंदर आपका जो है डिटेल में आप सभी के साथ मैं आपका डिस्कस करूंगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मैं इसको डिस्कस करूं तो कमेंट सेक्शन में आप जरूर कमेंट करना। इसके बाद नेक्स्ट आता है कि आ, आ, जो है ensure surface preparation before the start of plastering, मतलब जिस सरफेस पे हम लोग Plaster Work कर रहे हैं वो सरफेस आपका प्रिपेयर है या फिर नहीं है। जैसे हम लोग ब्रिक वर्क पे अगर प्लास्टर कर रहे हैं तो उसकी क्यूरिंग होना काफी इंपॉर्टेंट है। कई बार ऐसा होता है कि आपका जो सरफेस होता है उस पर आपका काफी डस्ट वगैरह होता है, उसे हमें आपका रिमूव करना होता है, या कई सारे लूज पार्टिकल्स उसके सरफेस पर रहते हैं, सो वो सारे हमें आपका रिमूव करने होते हैं Plaster Work करने से पहले। उसके बाद नेक्स्ट है आपका कि टूल्स वगैरह अवेलेबल हो। Plaster Work अगर हम लोग करवा रहे हैं तो उससे रिलेटेड जितने भी टूल्स हैं वो साइट पे आपका अवेलेबल होने चाहिए। ऐसा नहीं कि Plaster Work स्टार्ट कर दिया और उससे रिलेटेड आपके जितने भी टूल्स हैं आपका वो साइट पे अवेलेबल ही नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट आता है कि लेवल मार्किंग।
बेसिकली जनरली क्या होता है कि अगर हम सपोज करो रूफ पे प्लास्टर कर रहे हैं तो उसमें हम लोग लेवल चेक करते हैं कि आपका जो है ले, लेवल आपका यूनिफॉर्म है या फिर नहीं। आपका मान लो ये मेरी रूफ है, सो इस पर हम लोग ऐसे आपका लेवल की मार्किंग कर देते हैं, सो ताकि हमारा जो प्लास्टर है वो एक लेवल में आ सके और कोई भी अंडुलेशन उसके अंदर आपका न रहे। इसके अलावा नेक्स्ट होता है एंश्योर हैकिंग। जनरली क्या होता है कि जब भी हम किसी ऐसे सरफेस पे Plaster Work करते हैं जो काफी फिनिश प्लास्टर काफी फिनिश होता है, तो उसे हमें रफ करने के लिए उस पर आपका हैकिंग करना होता है। सो जनरली हम लोग इसको आपको हैंड से भी करते हैं, हथौड़े की हेल्प से, और ग्राइंडर्स वगैरह होते हैं या फिर हिल्टी की मशीन होती है, वाइब्रेटर्स, उनकी हेल्प से भी हम आपका हैकिंग करते हैं। आप इसको इस तरीके से समझ सकते हो कि प्लेन सरफेस को हम आपका रफ कर देते हैं Plaster Work करने से पहले, ताकि हमारी प्लास्टर की बॉन्डिंग सरफेस के साथ में काफी अच्छे से हो सके। इसके अलावा नेक्स्ट होता है कि बुल पैड्स। जनरली मैं आपको यहाँ पे इमेज के अंदर दिखा देता हूँ। इस तरह की आपकी जो मार्किंग होती है ना, बेसिकली इनको आपका बुल पैड्स आपका बोला जाता है। ये इसलिए की जाती है ताकि हमें आपका यूनिफॉर्म थिकनेस जो है वो आपका सरफेस पे मिल सके। इसके बाद नेक्स्ट है आपका चिकन मैस के बारे में आपका यहाँ पे बात हो रहा है। जनरली क्या होता है कि जब हमारी कोई फ्रेम स्ट्रक्चर्स होती है और जहां पे भी आपका आरसीसी और ब्रिक का आपका जंक्शन पॉइंट होता है, मान लो कॉलम है आपका और कॉलम के साथ में वॉल आप वॉल आपका ज्वाइंट हो रही है, तो उस केस में हम लोग क्या करते हैं कि उस जंक्शन पॉइंट पे चिकन मैस आपका यूज करते हैं, क्योंकि अगर हम चिकन मैस यूज नहीं करेंगे दोनों की जो प्रॉपर्टीज है वो आपका डिफरेंट है और आने वाले टाइम के अंदर आपका जो है दोनों के जॉइंट्स पे आपका क्रैक जो है वो आपका दिख सकते हैं। तो इसी क्रैक को प्रिवेंट करने के लिए हम लोग आपका चिकन मैस का यूज करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट होता है आपका मिक्स प्रोपोर्शन। तो Plaster Work के अंदर आपका मिक्स प्रोपोर्शन काफी इंपॉर्टेंट होता है। One ratio one, one ratio five, one ratio six, one ratio three, one ratio one even भी हम लोग आपका जो है आपका यूज करते हैं कई सारी लोकेशंस पे। तो आपकी ड्राइंग के अंदर आपका ये मेंशन रहता है कि आपको किस प्रोपोर्शन में आपको मोर्टार आपको करना है, तो वो आपको चेक करना है कि आपका मोर्टार एज पर स्पेसिफिकेशन है या फिर आपका नहीं। इसके बाद नेक्स्ट होता है आपका जनरली आपका क्या होता है कि जब भी हम Plaster Work करते हैं तो काफी मटेरियल हमारा वेस्ट होता है, क्योंकि जब हम सरफेस को फिनिश करते हैं तो उस पर से काफी सारा मटेरियल या काफी सारा मोर्टार जो है हमारा नीचे गिर जाता है। सो वो वेस्ट हमारा ना जाए उसके लिए हम नीचे की तरफ सरफेस पे कोई भी पॉलिथीन सीट वगैरह या फिर आपका जो सीमेंट के बैग होते हैं वो आपका बिछा लेइंग कर देते हैं उनकी, ताकि सरफेस पे से वॉल पे से जो भी प्लास्टर आपका गिर रहा है वो आपका जो मेरे हम लोगों ने आपका नीचे सीमेंट की बोरी खाली जो बोरी होती है वो आपका बिछाई है उसके ऊपर कलेक्ट हो जाए और हम उसको आपका रीयूज कर सके। सो ये भी आपको इंश्योर करना है कि जिस पोर्शन पे आपका वेस्ट मोर्टार जो है वो एक्स्ट्रा मोर्टार गिर रहा है वहां पे कोई भी आपका जो है पॉलिथीन सीट या फिर कोई ऐसा मटेरियल अवेलेबल होना चाहिए जो भी जिसपे हम लोग उस वेस्ट मटेरियल को कलेक्ट कर सके। इसके बाद नेक्स्ट है आपका लाइटिंग। कई बार ऐसा होता है कि हम लोग इंडोर प्लास्टर कर रहे होते हैं, सो उस केस में क्या होता है कि लाइटिंग की इंडोर में आपका लाइटिंग कम होती है, सो हमें वहां पे आपका प्रॉपर लाइटिंग प्रोवाइड करानी होती है। अगर हम प्रॉपर लाइटिंग नहीं प्रोवाइड कराते हैं तो उस केस में भी हमारी क्वालिटी रिड्यूस हो सकती है। इसके अलावा नेक्स्ट होता है आपका एंश्योर एनी रेक्टिफिकेशंस।
कई बार ऐसे होता है कि मान लो ब्रिक वर्क हम लोगों ने किया हुआ है पहले से ही, आपका इलेक्ट्रिकल प्लम्बिंग वर्क किया, उसके अंदर कोई रिएक्टिफिकेशन का वर्क था, तो हमें Plaster Work करने से पहले ये चेक कर लेना है कि प्लास्टर करने से पहले इस सरफेस पे कोई रेक्टिफिकेशन वर्क पेंडिंग तो नहीं पड़ा हुआ है। अगर वो वर्क आपका पेंडिंग पड़ा हुआ है तो सबसे पहले आपको उसको रेक्टिफाई करना है, देन उसके बाद ही आप Plaster Work जो है आप स्टार्ट कर सकते हो। इसके अलावा नेक्स्ट है आपका स्टेजिंग। जनरली क्या होता है कि हाइट ज्यादा होती है, मान लो 10 फीट की हाइट है तो एक इंसान जो है ज्यादा ज्यादा आपका जो है सरफेस पे खड़ा होकर चार पांच फीट, पांच फीट तक, छह फीट तक मैक्सिमम प्लास्टर आपका कर सकता है। उससे ऊपर अगर उसको प्लास्टर करना है तो उसको हमें एक प्लेटफॉर्म देना पड़ेगा। तो हमें बेसिकली ये भी चेक करना है कि प्लेटफॉर्म साइट पर अवेलेबल है या फिर नहीं, जिसको हम लोग स्कैफोल्डिंग वगैरह भी आपका बोलते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट होता है MEP work. Generally electrical plumbing work जो होता है वो आपका एमईपी वर्क के अंदर आपका आता है। तो प्लास्टर, क्योंकि ज्यादातर जितने भी एमईपी से रिलेटेड वर्क होते हैं वो कंसील्ड होते हैं, चाहे आपका प्लम्बिंग हो या फिर आपका इलेक्ट्रिकल हो। तो आपको इलेक्ट्रिकल और प्लम्बिंग की टीम से भी कंसल्ट कर लेना है सबसे पहले कि आपका कोई काम पेंडिंग तो पड़ा हुआ या है या फिर नहीं, या फिर आपका कोई रेक्टिफिकेशन वर्क है वो तो आपका पेंडिंग नहीं पड़ा हुआ है, उसी के बाद आपको Plaster Work जो है आपको करवाना है। नेक्स्ट आता है आपका ड्यूरिंग प्लास्टर, मतलब अब प्लास्टर से पहले की सारी चेकलिस्ट ओके हो चुकी है, अब हमें Plaster Work स्टार्ट कर दिया, तो अब हमारी क्या क्या चेकलिस्ट रहेंगी। नेक्स्ट है आपका ensure mortar mix is mixture machine. Generally क्या होता है कि जितनी भी बड़ी Construction Site होती है उस पर आपका हैंड मिक्सिंग, आपका हैंड मिक्सिंग अलाउ नहीं होती है, और हमें आपका मोर्टार की जो मिक्सिंग होती है वो आपका मिक्सचर मशीन की हेल्प से आपका करनी होती है। छोटी मिक्सचर मशीन होती है जिसको हम लोग इजीली जो है फ्लोर वाइज शिफ्ट भी कर सकते हैं आपका। सो हमें ये देखना है कि हैंड मिक्सिंग हो रही है या फिर आपका मिक्सचर से मिक्सिंग हो रही है। इसके बाद नेक्स्ट होता है सेटिंग टाइम। जनरली कई बार क्या होता है कि मॉर्निंग के टाइम पे ही आपका मोर्टार बना लिया जाता है और इवनिंग तक उसको यूज किया जाता है, जो कि सबसे ज्यादा गलत है। कभी भी सीमेंट के सेटिंग टाइम से ज्यादा टाइम हमें जो है आपका मोर्टार को यूज नहीं करना है। सीमेंट का जो भी आपका सेटिंग टाइम है उससे पहले ही हमें आपका मोर्टार को यूज कर लेना है। इसके बाद नेक्स्ट होता है वाटर प्रूफिंग केमिकल। कई बार क्या होता है कि टॉयलेट्स वगैरह के अंदर हम जो प्लास्टर करते हैं या आउटर सरफेस पे आपका बिल्डिंग के जो प्लास्टर करते हैं उसके अंदर वाटर प्रूफिंग केमिकल हम लोग मिक्स करते हैं, तो आपको ये भी इंश्योर करना है कि जो मोर्टार आपका बन रहा है उसमें आपका वाटर प्रूफिंग केमिकल मिक्स हो रहा है या फिर आपका नहीं हो रहा है। उसके बाद नेक्स्ट होता है आपका मोर्टार की थिकनेस, जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। सो जितना भी आउटर प्लास्टर होता है उसमें आपकी थिकनेस थोड़ी ज्यादा होती है और इंटरनल प्लास्टर के अंदर आपका थिकनेस थोड़ी कम होती है। तो आपको ये भी चेक करना है कि एज पर ड्रॉइंग आपकी थिकनेस है या फिर आपका नहीं है। नेक्स्ट होता है आपका aluminium straight edge. Basically surface पे Plaster Work पे क्या होता है कि अगर मैसन जो काम कर रहा है वो अगर प्रॉपर वर्क नहीं करता है तो प्लास्टर के सरफेस पे आपका अंडुलेशंस आते हैं। स्टार्टिंग में वो नहीं पता चलते, बाद में जब उस पर पेंटिंग वर्क कंप्लीट हो जाता है तो तब हमें वो अंडुलेशंस आपका दिखते हैं, जो कि काफी खराब दिखते हैं। तो हमें आपका बेसिकली एल्यूमिनियम की एक फंटी होती है, उसको यूज करके हम लोग जो आपका सरफेस पे अंडुलेशंस है या फिर नहीं, ये आपको चेक करना है ड्यूरिंग द Plaster Work.
इसके अलावा आपको जो है प्लम्बोब की हेल्प से जो है आपको बेसिकली ये चेक करना है कि आपका जो प्लास्टर है वो एग्जैक्ट 90 डिग्री में है या फिर नहीं है। सो आप वॉल पे ऊपर के सरफेस पे ऐसे प्लम्बोब लगाओगे और नीचे आप जाके चेक करोगे कि आपका जो प्लास्टर है वो एक लेवल में है या फिर आपका नहीं है। इसके अलावा नेक्स्ट आपको फाइनल डायमेंशंस आपको चेक करनी है। जैसे मान लो कोई विंडो की ओपनिंग है, वेंटिलेशन के लिए कोई ओपनिंग है, डोर के लिए कोई ओपनिंग है, तो उसका साइज जो है वो आपका एक्चुअल एज पर ड्रॉइंग्स है या फिर नहीं, ये भी आपको इंश्योर करना है। इसके बाद नेक्स्ट होता है कि आपका जो फिनिशिंग है वो एज पर स्पेसिफिकेशंस आपका हुई है या फिर नहीं, तो ये भी आपका इंश्योर करना है। तो ये सारी की सारी चेकलिस्ट थी आपका ड्यूरिंग Plaster Work. इसके बाद नेक्स्ट होता है आपका पोस्ट, आपका Plaster Work कंप्लीट होने के बाद क्या आपको चेक करना है। तो जनरली Plaster Work कंप्लीट होने के बाद में जो है आपका क्यूरिंग सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि आपने सारी चीजें कितने भी अच्छे से क्यों ना कर लो, लेकिन अगर आप किसी ऐसे मटेरियल को जिसके अंदर आपका सीमेंट यूज हो रहा है उसकी क्यूरिंग आप नहीं करते हो तो सीमेंट आपकी वो स्ट्रेंथ अचीव नहीं करेगा जितनी स्ट्रेंथ की आपको रिक्वायरमेंट थी, सो वो आपका सारी चीजें वेस्ट हो जाएगी। तो आपको क्यूरिंग चेक करनी है कि आपका क्यूरिंग प्रॉपर हो रही है या फिर आपका नहीं हो रही है। सो आई, अगर आप ये सारे के सारे पॉइंट्स जो है किसी भी Plaster Work में अगर आप चेक करोगे तो आपके प्लास्टर की क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज जो है वो बिल्कुल भी नहीं होगा। इससे रिलेटेड अगर कोई भी डाउट है, कंफ्यूजन है, किसी भी पॉइंट में अगर आपका कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट सेक्शन में बेझिझक होकर कमेंट कर सकते हैं। बाकी हमारी मोबाइल एप्लीकेशन है, टेलीग्राम चैनल है, उनके लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएंगे। आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो या फिर टेलीग्राम चैनल भी आप ज्वाइन कर सकते हो। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay, thank you.